दोस्तों, लद्दाख सीमा पर चीन की गतिविधियां बढ़ती जा रही हैं। गलवान से पीछे हटने के साथ ही चीन ने अन्य क्षेत्रों पर अपनी सेना बढ़ा दी है। वहीं पूर्वी लद्दाख के पास मौजूद होटान एयरबेस को हाई अलर्ट पर एक्टिव कर दिया गया है। ताज़ा सैटेलाइट तस्वीरों से खुलासा हुआ है कि इस चीनी एयरबेस पर फाइटर जेट, ड्रोन्स, बम वर्षक और मिसाइल सिस्टम्स की तैनाती की गई है। भारत और चीन के बीच लद्दाख में जारी तनाव को लेकर भले ही राजनयिक और सैन्य स्तर पर बातचीत कर दोनों देशों की सेनाओं के बीच शांति बनाने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन चीनी सेना अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही। हालांकि भारत ने भी चीन की हर हिमाकत का जवाब देने के लिए पूर्वी लद्दाख से सटी सीमा पर अपने महाबली तैनात किए हुए हैं। भारत के ये महाबली चीन की जरा सी हरकत पर हमले के लिए एक्टिव हो जाएंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को पूर्वी लद्दाख में तैनात भारत की हवाई ताकत के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, भारत की इस ताकत के आगे चीन बौना साबित होगा और आप लोगों का भी सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। सरहद पर तैनात दुनिया के सबसे हल्के हेलीकॉप्टर। दोस्तों, चीन ने जिस तरह से अपनी तरफ सेना और गोला बारूद जुटाया है, उसके इरादों को भांप कर भारत ने भी माकूल इंतजाम किए हैं। दोनों तरफ सैनिकों की संख्या लगभग बराबर तैनात है। इसके अलावा भारतीय नेवी भी किसी भी वक्त एक्शन में आने को तैयार है। चीनी एयरफोर्स की चुनौती के लिए भारतीय वायुसेना ने लगभग सारे लड़ाकू विमानों को फॉरवर्ड एयरबेस पर अलर्ट मोड में रखा है। चीन के साथ वास्तविक नियंत्रण रेखा पर जारी तनातनी के बीच हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से बनाए गए दो हल्के लड़ाकू विमानों को लद्दाख सेक्टर में तैनात किया गया है, ताकि शॉर्ट नोटिस पर भी भारतीय वायुसेना को मदद की जा सके। दोस्तों, आप लोगों को ये जानकर गर्व होगा कि ये दुनिया का सबसे हल्का लड़ाकू हेलीकॉप्टर है, जिसे भारतीय सेना के जवानों की खास ज़रूरतों को देखते हुए HAL की तरफ से तैयार किया गया है। इस हेलीकॉप्टर में 70 mm के रॉकेट्स लगे हैं और एक चिन माउंटेड कैनन है। इससे भारत को दिन हो या रात, किसी भी वक्त कैसे भी टारगेट को हिट करने की क्षमता मिलती है। ज़मीनी सेना की मदद के लिए अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर्स।
अपाचे हेलीकॉप्टर को भी दुनिया का सबसे खतरनाक हेलीकॉप्टर माना जाता है। सेना ने लद्दाख में इसे तैनात किया है। ये हेलीकॉप्टर युद्ध के हालातों में ज़मीनी सेना को काफ़ी मदद करता है। लेह एयरबेस पर इसकी तैनाती AGM-114 Hellfire air to air surface missile, AIM-92 Stinger air to air missile, 2.75 inch rockets और 30 mm चैन गन के साथ की गई है। इन हेलीकॉप्टर्स की मदद से लद्दाख के दुर्गम इलाकों में दुश्मन के खिलाफ बड़े अभियानों को अंजाम दिया जा सकता है। दुश्मन के लिए सबसे घातक हेलीकॉप्टर अपाचे एक मिनट में 128 लक्ष्यों पर निशाना लगाने में सक्षम है। हेलीकॉप्टर का मुख्य पायलट पीछे ऊंची सीट पर बैठकर इसे कंट्रोल करता है, जबकि दूसरा पायलट निशाना लगाता है और फायर करता है। फिलहाल अपाचे लगातार सरहद के पास के इलाकों पर गश्त लगा रहा है ताकि चीन की किसी भी हरकत का जवाब दिया जा सके। चीन की चालों पर MiG-29K और P-8I की नज़र। भारतीय नौसेना के P-8I निगरानी विमान पूर्वी लद्दाख क्षेत्र पर लगातार उड़ान भर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर नौसेना के समुद्री लड़ाकू जेट MiG-29K को उत्तरी क्षेत्र में तैनात किया गया है। Maritime fighter jet MiG-29K northern sector के कई एयरबेसेस पर तैनात है। इससे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की एयर पेट्रोलिंग में भारत को खासी मदद मिलती है। भारतीय नौसेना के पास करीब 40 MiG-29K हैं, जिनमें से आधे INS Vikramaditya पर तैनात हैं। MiG-29 लगातार पूर्वी लद्दाख में चीन की टोह लेने में इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा P-8I को निगरानी और सर्विलांस में महारत हासिल है। ये जहाज लगातार चीन से सटी सीमा पर उड़ान भर रहा है। चीन के साथ 73 दिनों तक चले डोकलाम गतिरोध के दौरान भारत ने चीनी सैनिकों की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए नौसेना का P-8I पनडुब्बी रोधक युद्धक विमान तैनात किया था। निगरानी के लिहाज से P-8I बेहतरीन विमान है। फिर निगरानी चाहे समुद्र में करनी हो या पहाड़ी इलाकों की, जिनमें इसकी कोई सानी नहीं है। मिराज सुखोई जैगुआर की त्रिशक्ति से जलेगा चीन। लद्दाख की पूर्वी सीमाओं पर चीन के साथ बढ़े तनाव के बीच सेना के बाद वायुसेना ने चीन से लगे सभी अग्रिम मोर्चों पर हाई अलर्ट के साथ अपने लड़ाकू विमानों की तैनाती बढ़ा दी है। इसमें वायुसेना के सबसे आधुनिक लड़ाकू जेट सुखोई जैगुआर के साथ मिराज 2000 विमान लेह लद्दाख के इलाकों में तैनात हैं। रूस के सुखोई और भारत के HAL ने मिलकर सुखोई 30 MKI बनाया है। ये भारत की ज़रूरतों के हिसाब से टेलर मेड है और इसमें फ्रांस और इजरायली सिस्टम भी लगे हैं। 3000 किलोमीटर की रेंज वाले ये एयरक्राफ्ट एयर टू सरफेस मिसाइलों और घातक बमों को गिराने में सक्षम हैं। हाल ही में जब राफेल लड़ाकू विमान फ्रांस से भारत आ रहे थे तो उन्हें सुखोई 30 MKI ही एस्कॉर्ट कर रहे थे।
इसके अलावा मिराज भी बालाकोट स्ट्राइक में अपने जौहर दिखा चुका है। ये तीन फाइटर प्लेन मिलकर भारत की अग्रिम पोस्ट पर तैनात हैं और चीन की किसी भी हरकत पर ये फौरन तबाही मचाने को तैयार हैं। भारी हथियारों को सरहद पर पहुंचा रहा चिनूक। एक तरफ चीन टेबल पर बैठकर शांति की बातें करता है तो दूसरी तरफ भारत के खिलाफ साजिश रचता है। लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर जारी तनाव के बीच चीन ने अक्साई चीन में पीपल्स लिबरेशन आर्मी की तैनाती कर दी है। चीन की इस हरकत के बाद भारतीय वायुसेना के चिनूक हेलीकॉप्टर रात में भी दौलत बेग ओल्डी और काकाकोरम दर्रे के आसपास पेट्रोलिंग कर रहे हैं। पिछले साल मार्च में वायुसेना का हिस्सा बने चिनूक भी लद्दाख में बहुत काम आ रहे हैं। ये अपने साथ भारी मिलिट्री इक्विपमेंट्स को ऊंचाई वाले इलाकों में ले जा रहे हैं। Multi role vertical lift platform वाले ये विमान सैनिकों, आर्टिलरी इक्विपमेंट्स और फ्यूल ट्रांसपोर्टेशन में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हिमाचल में प्रैक्टिस में लगा राफेल विमान। वायुसेना के सबसे आधुनिक विमान राफेल भी जरूरत पड़ने पर लद्दाख के फॉरवर्ड बेस पर तैनात किया जाएगा। फिलहाल हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी इलाकों में राफेल की प्रैक्टिस चल रही है ताकि गोल्डन एरोज स्क्वाड्रन के ये आसमानी योद्धा जरूरत पड़ने पर लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर एयर टू एयर मिसाइल और एयर टू ग्राउंड मिसाइलों के साथ दुश्मन को तबाह कर सकें। 29 जुलाई को Indian air Force के अंबाला बेस पर उतरे 5 राफेल जेट ऑपरेशन के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। अगले साल तक भारत आने वाले 18 राफेल जेट अंबाला में तैनात रहेंगे तो 18 विमान भूटान सीमा पर हासीमारा एयरबेस पर तैनात रहेंगे। भारत ने फ्रांस की कंपनी दसॉल्ट एविएशन से 36 लड़ाकू विमान खरीदे हैं जो राफेल भारत आए हैं। उनके साथ Meteor beyond visual range air to air missile, MICA multi mission air to air missile और Scalp deep strike cruise missile लगी है। इससे भारतीय वायुसेना के जाबाजों को हवा और जमीन पर टारगेट्स को उड़ाने में जबरदस्त क्षमता हासिल हो चुकी है। मतलब अब चीन ने सरहद पर जरा सी भी हिमाकत की तो भारत के ये महाबली चीन को तबाह और बर्बाद कर देंगे।